रसोईय संग ने मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चोहान का आभार जताया क्योंकि अब उनका मांदय 2-4,000 रुपे कर दिया गया है रसोईय संग ने फैसरा किया है कि आगामी विधान सभा चुनाव में वो सरकार की योजनाव को घरगर पहुचाएंगे रसोईय संग द्वारा सौपे का एग्यापर में पांच सूत्री मांगे रखी गई है वहीं प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चोहान द्वारा रसोईयों को मासिक मांदय बढ़ाये जाने पर आभार जताया गया है वहीं विगत कुछ महा का मांदे रसोईयों को प्राप्त नहीं हुआ है जिसका भुक्तान कराय जाने के मांग की गई है सभी दिंडोरी जिले की रसोईय बहने के द्वारा समस्त सहमति के अंसार आज हम बड़ी खुची के साथ सुराज सी मामा को धन्वा देते हैं और हम ये भी वादा करते हैं कि हम सरकार बनाने में लगातार काम्याब रहेंगे और सभी लोग लगातार घर घर जाकर के सरकार की सारी योजना को बताएंगे इजोरान दिंडोरी कलेक्टेट पहुचे पूर्व कैबिनेट मंतरी ओम प्रकाश दुर्बे ने कहा कि दिंडोरी जिले के सभी ब्लोकों के लगभग साड़े तीन हजार हमारे जो रसोई या भाई बहन है वे कलेक्टर के माध्यम से मुख्यमंतरी शिर्वासीन चोहान को धन्यवाद देने आए हैं ओम प्रकाश दुर्बे ने कहा कि रसोईयों के द्वारा कहा गया है कि वो मद्ध प्रदेश में भाजपक की सरकार बनाने में मदद करेंगे मुख्यमंतरी को धन्वाद देने के लिए यहां करेक्टर जी के माध्यम से कि शिवराज जी को धन्वाद पत्र इनका पहुच जाए कि उन्होंने हमारा जो मान दे है दुगना बढ़ा दिया है जो भी रासी मिलती रही है और उन्होंने एक और कहा है हम सरकार बनाने में स्वहयोग करेंगे सरकार बनती है तो एक और छोटी सी माग है कि हमको नीमित किया जाए ऐसा आज SDM और कॉलेक्टर को उन्होंने धनवात पत्र दिया है अशर देता है रभिंद्रनात टैग और युनिवर्सिटी अन्लॉकिंग पोटेंशिल आप देख रहे है डखल न्यूज